नमस्कार दोस्तों। दोस्तों नशा किसी भी चीज का हो, जिस भी व्यक्ति को अपनी गिरफ्त में रहता है वो व्यक्ति और उसका परिवार बहुत ही ज्यादा समस्याओं का सामना करता रहता है। लोगों को अलग-अलग चीजों का नशा होता है, कोई ज्यादा अल्कोहल करने का नशा करता है, कोई दोस्तों गांजे का, afeem का, चरस का, इस तरह से मादक पदार्थों का सेवन करता है, कोई bhaang का ज्यादा यूज करता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को चाय पीने का नशा होता है, बहुत सारे लोग चाय भी लगातार पीते रहते हैं, तो कुछ लोग tambaku, सिगरेट, बीड़ी इस तरह का नशा करते हैं। तो इनमें से कोई भी नशा हो, व्यक्ति को आर्थिक रूप से भी कमजोर करता है, उनको जो है स्वास्थ्य की दृष्टि से भी कमजोर करता है और सामाजिक दृष्टि से देखा जाए तो भी व्यक्ति का मान सम्मान खत्म होता है, पूरा के पूरा कई बार परिवार भी दोस्तों नशे की चपेट में बर्बाद हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको अलग-अलग तरह के नशों को छुड़ाने के लिए जो होम्योपैथिक दवाएं यूज की जाती है और उसके बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं, उनके बारे में बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले सबसे ज्यादा जो नशा देखा गया है वो होता है दोस्तों अल्कोहल का। तो अल्कोहल का नशा यदि आप छुड़ाना चाहते हैं किसी व्यक्ति का, तो उसे आप क्वेरकस का मदर टिंचर डायरेक्टली लेने की सलाह दे सकते हैं। क्वेरकस का मदर टिंचर आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। उसके साथ दोस्तों आपको सल्फर 200 पोटेंसी में हफ्ते में एक बार मरीज की जीभ पर दो बूंद डालना चाहिए। परंतु यदि आप इससे भी बेटर रिजल्ट चाहते हैं तो आपको दोस्तों गंगा ज्ञान कंपनी का ये alcohol habit drop use करना चाहिए, क्योंकि इसमें क्वेरकस तो मिला ही है, कुछ ऐसी अन्य दवाई भी मिली है जो सीधे अल्कोहल करने वाले व्यक्ति के मस्तिष्क पर, उसके मन पर अपना प्रभाव डालती है और उसे अल्कोहल के प्रति घृणा उत्पन्न करती है। जैसे इसमें मिला हुआ है Quercus sterculia, nux vomica, capsicum, andersonii, avena sativa. तो आप कोशिश करें, आपको यदि ये ड्रॉप मिल जाती है तो बेस्ट है, ना मिलती है दोस्तों तो आप जो है क्वेरकस का मदर टिंचर भी दे सकते हैं, या नीचे लिखे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे भी दोस्तों आप ये मेडिसिन को मंगा सकते हैं। दोस्तों दूसरा नशा जो सबसे ज्यादा देखा गया है वो होता है दोस्तों लोगों को तंबाकू खाने की, बीड़ी सिगरेट की बहुत ज्यादा लत होती है और वो चाहकर भी इस लत को नहीं छुड़ा पाते। तो दोस्तों ऐसे लोगों के लिए आपको दो मेडिसिन यूज कर सकते हैं आप। दोनों मेडिसिन आपको एक साथ यूज नहीं करना, दोनों में से कोई भी एक मेडिसिन यूज करना है। यदि एक मेडिसिन कोई फेल हो जाती है तो आप दूसरी मेडिसिन ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो मेडिसिन यूज होती है वो होती है caladium 30 पोटेंसी में। तो इसे देने का तरीका क्या है कि आपको caladium 30 पोटेंसी में एक दिन छोड़कर, यानी एवरी अल्टरनेट डे, जैसे एक तारीख को दिए तो फिर तीन तारीख को, पांच तारीख को, इस तरह सुबह खाली पेट चार बूंद जो है व्यक्ति की जीभ पर डालना है। तो यदि आप अपना नशा छुड़ाना चाहते हैं तो caladium 30 पोटेंसी में सुबह खाली पेट चार बूंद जीभ पर डालेंगे एक दिन छोड़कर। दोस्तों यदि आपको इसके परिणाम नहीं मिलते हैं या यदि आपको ये दवा नहीं मिलती है तो आप टेवेकम 200 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं। इसे लेने का तरीका भी वही है, आपको एक दिन छोड़कर सुबह खाली पेट चार बूंदे जीभ पर डालनी है। तो या तो आप caladium 30 का यूज कीजिए या टेवेकम 200 का यूज कीजिए। यहां पर मैं आपको बता दूं कि ये जो दवा है टेवेकम, ये तंबाकू से ही बनती है। दोस्तों इसके अलावा मैं आपको अपने एक विशेष तरीके का यूज करना बताऊंगा जो मैं जनरली अपने marijo को बोलता हूं। मैं उन्हें बोलता हूं कि आपको एकदम से नशा छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। और ये दोस्तों सच्चाई है, कोई भी व्यक्ति सडनली ना तो कोई नशा छोड़ सकता है, ना ही आपको तुरंत उसका नशा छुड़वाना चाहिए, वरना उसके विड्रा इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा उसकी बॉडी पर देखने को मिलेंगे। तो मैं जनरली एक प्रोसीजर को फॉलो करता हूं जिसे बोला जाता है withdraw procedure procedure. इसमें क्या किया जाता है दोस्तों कि यदि किसी व्यक्ति को रोज की हम एक क्वांटिटी मानते हैं कि 20 सिगरेट पीने की आदत है, तो मैं उसे ये नहीं कहता कि आपको कल से छोड़ देना, मैं उसे ये कहता हूं कि आप 20 सिगरेट पीते हैं तो कल आपको केवल 19 पीना है और ये दवाई आपको साथ में लेना है। तो दोस्तों इतना जो अंतर है ये कोई भी व्यक्ति कर सकता है 20 से 19। उसे 3-4 दिन तक 19 सिगरेट जो पहले 20 पीता था उसे 19 पर लाकर 3-4 दिन बाद फिर बोला जाता है कि अब आपको 18 सिगरेट पीनी है। तो इस प्रकार से एक सिगरेट का अंतर कोई भी आ, कर लेता है, उसको एकदम से शरीर पर भी इसका असर नहीं दिखता, ना ही उसको जो आदत पड़ गई है उसके विरुद्ध जो है उसको किसी प्रकार की दिक्कत जाती है। परंतु यदि आप एकदम से 20 सिगरेट पीने वालों को बोलेंगे कि कल से सिगरेट नहीं पीना है, आप कोशिश कीजिए, तो यह असंभव है। तो ऐसा करके धीरे धीरे हम एक एक सीढ़ी उतरते हैं और 2-3 महीनों में एक नौबत ऐसी आती है कि व्यक्ति या तो 1-2 सिगरेट पर आ जाता है या साथ में यदि caladium से और ये टेबेकम ले रहा है तो उसकी सिगरेट पूरी तरह से छूट जाती है। इसी तरह बीड़ी या इसी तरह तंबाकू के केसेस में आपको इन दवाइयों का यूज करना है। दोस्तों जो मैंने आपको क्वेरकस का मदर टिंचर बताया अल्कोहल विड्रा के लिए, उसको आपको 20-20 बूंद सुबह दोपहर रात जो है प्रभावित व्यक्ति को देना है। या यदि आप अल्कोहल हैबिट ड्रॉप ले रहे हैं तो ये भी आपको 20 बूंद सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार आधे कप गुनगुने पानी में मिला करके व्यक्ति को देना है। इसके बाद दोस्तों अगला जो नशा होता है वो कई सारे लोगों को afeem या bhaang या gaanja, चिलम, इन सभी चीजों का होता है। दोस्तों ये सभी चीजें डायरेक्ट जो है मानसिक तौर पर वर्क करती है और व्यक्ति को ऐसा लगता है जैसे वो बहुत ज्यादा अच्छी स्थिति में नशे में जाकर के उसे ऐसा फील होता है। तो इन कंडीशन के लिए दोस्तों आपको avena sativa का मदर टिंचर यूज करना है। avena sativa का मदर टिंचर 20 बूंद सुबह दोपहर रात देंगे तो व्यक्ति मानसिक रूप से बहुत मजबूत बनेगा इस तरह के नशों को छोड़ने के लिए। साथ में आपको स्ट्रामोनियम दोस्तों 200 पोटेंसी में यूज करना है एक दिन छोड़कर, एवरी अल्टरनेट डे सुबह खाली पेट 4 बूंदे। ध्यान रखें avena sativa mother tincture में सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार देना है, आधे कप गुनगुने पानी में 20 बूंद, और स्ट्रामोनियम 200 पोटेंसी में देना है एक दिन छोड़कर सुबह खाली पेट। दोस्तों इसके बाद अगला नशा आता है चाय का नशा। तो चाय भी बहुत सारे लोगों को एक लत होती है। चाय तो आजकल घर घर में अपनी पहचान बना चुकी है दोस्तों, घर घर में पकड़ हो गई है। परंतु जब आप उसे बहुत अधिक मात्रा में पीने लगते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आपको चाय की लत लग गई है, चाय का नशा आपको चढ़ गया है। उस जिस प्रकार से दोस्तों अल्कोहल या दूसरे मादक पदार्थों के अपने दुष्परिणाम होते हैं, उतना और कई बार उससे अधिक दुष्परिणाम देखने को मिलता है चाय पीने वाले marijo में, जो बहुत अधिक मात्रा में चाय पीते हैं, क्योंकि इसमें भी कैफीन होता है जो आपके पूरे के पूरे पाचन तंत्र को गड़बड़ कर देता है, आपके मस्तिष्क को गड़बड़ कर देता है, आपका वावेल मूवमेंट पूरी तरह से प्रभावित कर देता है। कई सारे लोग जो लगातार लंबे समय तक चाय पीते हैं उनमें ये कॉमन सी बात हो जाती है, और tambaku खाने वालों में भी कि जब तक वो tambaku ना खा ले या चाय ना पी ले उन्हें सुबह मोशन नहीं होता। तो इस प्रकार से देखेंगे तो ये भी एक बहुत बुरी लत है जो आपके शरीर को खराब करती है, बहुत सारी बीमारियों की जनक होती है अधिक मात्रा में चाय पीना।
दोस्तों यदि आप चाय छुड़ाना चाहते हैं, आपको ज़्यादा कोई मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं है, केवल होम्योपैथी की एकमात्र मेडिसिन nux vomica आपको यूज करना है थर्टी पोटेंसी में। इसे सुबह चार बूंद और शाम को चार बूंद दिन में दो बार जीभ पर डायरेक्टली डालना है। nux vomica दोस्तों ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा सूट होती है जो बहुत ज़्यादा मात्रा में अल्कोहल का, चाय का सेवन करते हैं या जो बहुत ज़्यादा मॉडर्न लाइफ जीते हैं, जिनका शारीरिक श्रम बिल्कुल नहीं होता। तो ऐसे सभी लोग जो लगातार लंबे समय तक बहुत ज़्यादा मात्रा में चाय पीते रहें, उन्हें nux vomica का सेवन करना चाहिए। चाय के दुष्परिणाम से तो मुक्त होंगे ही, चाय पीने की आदत भी दोस्तों धीरे धीरे कम होते होते छोड़ जाएगी। साथ में याद रखिएगा, जो हमारी withdraw procedure है उसे अपनाइएगा, कोई भी चीज़ को एकदम से मत छोड़िए, ना तो वो छूटने वाली है और यदि आपने वैसा छोड़ा तो आपके शरीर पर इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट और दुष्परिणाम आने शुरू हो जाएंगे। तो उसे आप धीरे धीरे करके स्टेज बाय स्टेज कम करते जाइए, एक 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 क्वांटिटी कम करते जाइए। भले आपको थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा, परंतु इस तरह से जो आदत आपकी, जो बुरी लत आपकी छूटेगी वो परमानेंट भी छूटेगी और उसके कोई दुष्परिणाम भी आपकी बॉडी पर नहीं दिखाई देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।